Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही easy, simple and tasty lassi की रेसिपी। आप लोगों ने पहले खट्टे दही से बनी हुई छाछ, lassi वगैरह बहुत बार पिए होंगे, लेकिन आज मैं इस lassi को मीठी दही से बनाने वाली हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए, और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। तो चलिए बिना देर किए फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि मीठी दही की lassi बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने यहाँ पे एक कप मिष्टी दही यानी कि मीठी दही लिया है। ये घर का बनाया हुआ मिष्टी दही है। एक बड़ा चम्मच चीनी, चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले, थोड़े से आइस क्यूब्स और ठंडा पानी लिया है। तो अब हम चलते हैं lassi बनाने के प्रोसेस में। मीठी दही की lassi बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है। अब हम इसमें एक कप मीठी दही ऐड करेंगे। मैंने इस मिष्टी दही यानी कि मीठी दही को घर पे कैसे बनाया है इसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर रखा है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। और अभी जैसे गर्मियाँ चल रही है और गर्मियों के मौसम में दही खाने से हमारा पेट ठंडा रहता है। दही में मौजूद माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। दही एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और हमारे शरीर में इम्यूनिटी को बढ़ाता है। इसलिए गर्मियों के मौसम में हमें दही या फिर दही से बनी हुई चीज़ें ज़रूर खानी चाहिए। अब हम एक कप मीठी दही के लिए दो कप पानी ऐड करेंगे। अगर आपको गाढ़ी lassi पीना पसंद है तो आप इसमें दो कप पानी के बदले एक कप पानी ऐड करें। एक बड़ा चम्मच चीनी ऐड करेंगे। मीठी दही ऑलरेडी मीठा होता है इसलिए चीनी हमें कम ही डालना है। और अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब इसमें थोड़े से आइस क्यूब्स ऐड करेंगे। गर्मी के मौसम में lassi ठंडी ठंडी पीने में ही मज़ा आता है। और इसके अलावा हमें फ्लेवर के लिए और कुछ भी ऐड नहीं करना है क्योंकि मिष्टी दही का एक अपना अलग टेस्ट होता है। और आइस क्यूब्स ऐड करने के बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। अब हमारा lassi तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। मीठी दही की lassi बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अब मैं इसमें थोड़े से चॉप्ड किया हुआ बादाम ऐड कर रही हूँ, जिससे lassi पीने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। अगर आपको मेरे आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे।